पठान कोट हमले को लेकर भारत के सुर्वी साफ रहे और कदम भी तभी तो भले ही पाकिस्तान ने साथना दिया हो लेकिन भारत की ओर से हर संभव प्रियास किया गया तभी तो जो मिटिंग पाकिस्तान ने ना करना चाहा तब भारत ने भी पठान कोट हमले की वज़े से मिलना मुनासिब नहीं समझा तभी तो एक प्रियास परदे के पीछे से जारी था नेशनल सेक्योर्टी एडवाईजर अजीर डोभाल ने दूसरी बार पाकिस्तान के एन 6 दिसंबर को भी इसी तरह की मीटिंग बैंकोक में कर चुके हैं उलांद के भारत आने से पहले पेरिस गए थे डोभाल सुत्रों के अनुसार जब डोभाल और जनजुआ की पेरिस में मुलाकात हुई उससे पहले ही भारत ने पठान कोट हमले में जैसे मुहम्मद का हाथ ह होने के सबुद जुटा लिये थे हलांकि इस मीटिंग को लेकर डोभाल की तरफ से कोई रियाक्शन नहीं आया है वहीं पीमों ने भी इस पर कमेंट करने से इंकार कर दिया दो जनबरी की सुबा 6 पाकिस्तानी आतंकवादियों ने पठान कोट एयर बेस पर हमला किया था इसमें साथ जवान शहीद हो गए थे हमले का मास्टर माइंड जैसे मोहमद का चीप मौलाना मसूद अजहर है भारत ने आतंक्यों की उनके हैंडलर से बातचीत की कॉल डिटेल्स और उनसे मिले पाकिस्तान में बने सामानों के सबूत परोशी देश को सौपे है पाक मीडि का दावा है कि मसूद अजहर को हिरासत में लिया जा चुका है पिछले दिनों नवाज सरीव के अडवाइजर सर्ताज अजीज ने भी इसे माना था कि अजहर प्रोयक्टिव कस्टडी में है